नमस्कार, मर्ज classroom एकेडमी की तरफ से ये वीडियो प्रस्तुत किया जा रहा है जिसमें हम कोशिका के बारे में चर्चा करेंगे। कोशिका के तृतीय भाग में हम Bahukoshikeey और एक कोशिकीय जीवों के सामान्य अंतरों के बारे में चर्चा करेंगे। हमने पिछले वीडियो में बताया था कि Bahukoshikeey जीव जैसे कि padap, फफूंदियाँ, प्रोटोजोआ और जानवर, ये Bahukoshikeey जीवों में आते हैं और जीवाणु और अर्धजीवाणु या बैक्टीरिया और आर्किया ये एक जीवी कोशिकाओं के अंतर्गत आते हैं। ये सामान्य अंतर हैं एक कोशिकीय अर्थात Unicellular और Bahukoshikeey अर्थात multicellular जीवों के बीच में। पहला, शरीर एक कोशिका से बना होता है और संरचना बहुत ही साधारण होती है एक कोशिकीय जीवों की, जबकि Bahukoshikeey जीवों का शरीर अनेक कोशिकाओं से मिलकर बना होता है और ये अत्यंत जटिल संरचना वाले होते हैं। नंबर दो है, एक कोशिकीय शरीर का पूरा भाग बाह्य वातावरण से घिरा होता है। जैसे कि इसमें एक ही कोशिका होती है तो इसलिए वो एक कोशिका चारों तरफ से बाहरी वातावरण से घिरती घिरी रहती है, जबकि Bahukoshikeey जीवों में केवल कोशिका का बाहरी हिस्सा ही बाह्य वातावरण के संपर्क में रहता है, बाकी दूसरा हिस्सा दूसरी कोशिका के संपर्क में आता है। नंबर तीन, इसमें विभाजन की क्षमता नष्ट नहीं होती, कोशिका विभाजित होती रहती है, जबकि Bahukoshikeey जीवों में कोशिका अगर क्षतिग्रस्त हो जाती है तो उसमें विभाजन की क्षमता नष्ट हो जाती है और वो कोशिका मर जाती है और नई कोशिका उसकी जगह ले लेती है। चौथा है, जैसे ऊपर बताया वैसे चौथा उससे संदर्भित है, चोट या आघात होने पर शरीर इनका नष्ट नहीं होता और कोशिका में विभाजन की क्षमता बनी रहती है, जबकि Bahukoshikeey जीवों में चोट या आघात होने पर शरीर नष्ट नहीं होता, बल्कि नष्ट हुई कोशिकाएं नई कोशिकाओं द्वारा पूरित हो जाती हैं। तो अगर चोट लगती है या आघात होता है तो शरीर नष्ट नहीं होता, लेकिन वो कोशिका नष्ट हो जाती है, तो उस कोशिका की जगह नई कोशिका बन जाती है। जबकि एक कोशिकीय जीवों में अगर कोशिका नष्ट हुई तो शरीर खत्म होगा, क्योंकि उसमें एक ही कोशिका होती है। पांचवा है, एक कोशिका अंग की तरह कार्य करती है। हाँ, क्योंकि इसमें एक ही कोशिका होती है तो सारा कार्य जो होता है शरीर का वो इसी के द्वारा होता है।
उसके बाद अगला है कि एक कोशिका पर कार्य अधिक होने से जीवन काफ़ी छोटा होता है, क्योंकि उसको काफ़ी कार्य करना पड़ता है। जबकि multicellular या बहुकोशिकीय जीवों में कोशिका स्वयं और शरीर के अंग के लिए कार्य करती है। उसको खुद को भी जीवित रखना है और जिस अंग के का निर्माण किया है उसका कार्य करना है। जैसे कि अगर मांसपेशियों की कोशिकाएं हैं तो मांसपेशी कोशिका अपने को जीवित रखेगी और मांसपेशियों द्वारा हम कार्य करते हैं, कोई भी परिश्रम करते हैं तो उस कार्य में भी सहायता करती है। अगला पुनर्जीवन की इसमें क्षमता होती है कोशिकीय जीवों में, जबकि बहुकोशिकीय जीवों में पुनर्जीवन की क्षमता नहीं होती। अगर नष्ट होती हैं तो वो मर जाती हैं। एक कोशिकीय जीवों में प्रजनन का तरीका वेजिटेटिव होता है या अलैंगिक होता है, जिसका हम अगले कभी वीडियो में चर्चा करेंगे। और जबकि बहुकोशिकीय जीवों में एक कोशिका पर कार्य कम होने के कारण इसका जीवन भी लंबा होता है और इसमें प्रजनन लैंगिक होता है। यूकैरियोटिक टाइप की कोशिकाएं यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक टाइप की कोशिकाएं होती हैं। यहाँ पे ये गलत हो गया, यहाँ पे ये प्रोकैरियोटिक टाइप की ज़्यादातर होते हैं यूनिसेलुलर, जबकि बहुकोशिकीय कोशिकाएं सामान्यतः यूकैरियोटिक टाइप की होती हैं। ये उल्टा हो गया है यहाँ पे। कुछ उदाहरण एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय के यहाँ पे हैं, जैसे कि एक कोशिका में अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना, बैक्टीरिया या जीवाणु आते हैं, जबकि बहुकोशिकीय में padap, जंतु और फफूंदियाँ आती हैं। धन्यवाद। अगर अपना वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं या कोई दूसरा वीडियो देखना चाहते हैं तो www.mergeclassroom.org को विजिट करिए, या फिर हमसे अधिक जानकारी लेने के लिए हमें ईमेल भेजिए mergeclassroom@gmail.com पर।